लुए फ्रेंड्स वेलकम टू एलकेकेडेमी अयम्म आकाश मेता आज हम डिसकस करेंगे करंट आफेर्स सब्टेमबर फस्ट वीकडे लेट्स टार्ट विध फस्ट नूज हमारी पहली नूज है प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना के उपर है प्रतानमंत्री कौसल विकास यूजना के उपर अभी ये प्रतानमंत्री कौसल विकास यूजना क्या है उसके बारे में समझते हैं अभी यूजना क्यों recent news के अंदर है कि recently ministry of education ने अभी लोकसवा को inform किया है कि वहीं more than 3 lakh women were trained under the प्रतानमंत्री कौसल विकास यूजना scheme ये प्रतानमंत्री कौसल विकास यूजना scheme के अंदर में more than 3 lakh women को train किया गया है during the financial year 2021 ऐसा किसमें बोला है ministry of education के त्वरा inform किया गया है लोग सबा के अंदर तो अभी प्रतानमंत्री कौसल विकास यूजना का main objective क्या है और किस तरीके से उसने training provide की है women's को उसके बाद में देखते हैं अगर मैं प्रतानमंत्री कौसल विकास यूजना के बात करूं तो स्कीन इंजया mission was launched by the government in 2015 2015 के अंदर है गवर्मेंट के त्वरा स्कीन इंजया mission launch किया गया था अंदर बीच तो flagship scheme बाद मत्री कौसल विकास यूजना इज़रन सबसे पहला question कि बादानमंत्री कोसल विकास यूजना scheme कौंसी के इंडर में काम करती है skill इंडर में काम करती है इस मीशल के अगया था तो जब्धरां के अंदर लॉंच किया था ऊछर ये पतार मंतरी कोशल विकार स्योजना का main objective क्या है to train over 40 करोड पीपल in India in the different skills by 2022 2015 के अंदर ये launch किया गया था और 2012 तक 40 करोड पीपल को train करना अलग-अलग sectors के अंदर ये पतार मंतरी कोशल विकार स्योजना का main objective है राइट ये जो पतार मतरी कोशल विकार स्योजना है इसको पूरे इंडिया निवल के उपर implement कौन करवाता है नेशनल स्किल अलपय कोर्पोरेशन टो कंसे ministry के इंडर में काम करती है मिनिठ्यो स्किल एफ्में के इंडर में काम करती है तो देखो इसी page के उपर से इसी slide के उपर से बहुत सारे questions बते है था पतार मंतरी कोशल विकार स्योजना बना मना बाइट 2022 इसका टार्गेट है और यह पतार मत्री कोशल विकाश्योजना को पूरी इंडिया लेवल के उपर इंप्लीमेंट कौन करवाता है निश्टन स्कील एलवन कोर्पोरेशन और यह संसा कौन से मिनिस्ट्रे के अंडर में काम करती है बना में आप्र उक्तार मत्री एंजर कोशल पूरकस्यों ऑन्होंतर है कि अपर 15 जुलाइं वल्ड यूथ स्किल्डे सेलिब्रेट किया जाता है उसी दिन के ऊपर दुदार पंतरा के अंतर पदर मंतरी कोसवी का स्योजना जो वल्ड के सबसे लाज़ेस्ट स्किल्टिफिकेशन स्कीम बने उसका एम था तो इंकरेज और प्रमोट तो स्किल्ट लेलोपेंट इन अ कंट पर इंसेंटीव मतलब उसको स्टाइपन भी दिया जाता है तो ताकि उसको इंकरेजमेंट मिले के वो एक तो स्किल्ट भी अक्वाइर कर रहा है उसको सेलरी भी मिल रही है रही है अगर मैं उसके की कॉंपोनेंट्स के बात करो तो स्ट अप ट्रेनिंग स्पेशल प्रोज किया था पदर मतरी कोसल विका स्युथना बन पॉइंट जीरो के अंडर में राइट ओके तो यह कब सली कब लॉंच किया के था वो यूच्छ इंडे कब आता है वह आपको जैन में रखना है राइट ओके उसके की कॉंपोनेंट्स कॉन-कॉन से हैं वह आपको जैन में रख से लेके 2020 तक जो 1.0 था 2015 से लेके 2016 तक एक ही साल का था अब यह सेकेंड 2.0 2016 से लेके 2020 तक उसको कवर किया गया था रैइट इस लॉंच बाइ स्केलिंग अब तो बोच इंडे टर्म्स अप्टर इन जियोग्राफी एंड ग्रेटर अलाइमेंट इंडिया लेकिन इंडिया स्वाच बारत तो यह जो गवर्मेंट के डिफरेंट डिफरेंट मीशन से उसके साथ प्रदामंतरी को उसल विकास से उतना को लिंक किया गया मनलब लोगों को ट्रेनिंग प्रवाड की गई लेकिन इस मिशन को पूरा करने के लिए कि मेर्किन इंडिया मतलब फर एजम्ब प्रदी बेस के उपर और प्रडॉक्सन भी बढ़ा है जाता है उन लोगों को ट्रेनिंग भी प्रवड की जाती है तो मेकिन इंडिया डिटल इंडिया स्वाच बारत यह जो बारत के जो प्रोग्राम है नेशन लेवल की उसके साथ इसको लिंक किया गया और बजेट कितना और सेंटरी मेनेज़ स्कीम और सेंटरी स्पॉंशन और स्टेट मेनेज़ अभी और इसका आउटकम क्या निकला बाराचर करोड रूपया का यह बजेट के अंदर इसको अनौस्मेंट किया कि हम प्रदर मंतरी कोसल विकास युद्णा 2.0 के लिए 2016 से लेके 2020 तक कितना रू और 2.0 1.0 के अंदर 20 लेक था और 2.0 के बाद 1.2 करोर पीपल को यहां पर ट्रेनिंग प्रवाड की गई बाराब नमदब उनको परमेनन नहीं लेकिन टेंपरे बेस के उपर इंप्लोइमेंट में नहीं उनके अंदर स्कील एक्वार्मेंट हुआ राइट ओके पत्रमत्री कोसल विका सुधना 3.0 के अगर बात करूं उसका थर्ड फेस जो लॉइंच किया गया 717 डिस्टी के अंदर 28 से और 8 इंदर लॉइंट और इहां पर थोड़ा सा आत्मन भारक के उपर फोकस किया गया अगर मैं उसके इंपलीमेंटेसिंग की बात करूं तो इट ग्रेटर रिस्पोंसिबिटीज एंड सपोर्ट फ्रम स्टेट और इंदर इंदर नॉर्माली जो वन फवन पोइंट और टू पोइंट जिरो के अंदर है वो सेंटर के थ्वारा ज्यादा फोकस किया गया था इस किम को इंपलीमेंट करने के लिए लेकिन 3.0 के अंदर स्ट प्लेट प्लेट की रूल इंदर स्कील गैप एंड सेंटर नीबां इंटर डिस्टिक लेबल अभी देखो 1.0, 2.0 के अंदर क्या किया था था for example making India making India यह सेंटर गवर्शंट का मेर्मेंट का स्कीम है 2015 के अंदर लॉंच 2014 के अंदर उसκो आइप लॉंच किया किया था अब यह में के अंदर इतनी भी कंपणीस को select किया है उसी कंपणीज के अंदर ये जो पदरमतरी कोस्तन विकास इसके अंदर उनको ट्रेनिंग प्रवड़ की जाते थे बार मतलब सेंटर लेवल के उपर ज्यादा फोकस किया जाता था सिंपल बराम सेंटर गवर्मेंट उसके उपर ज्यादा फोकस कर रही थे लेकिन प्रतान मंत्री कोशल विकास यूजना के अंडर में उन लोगों को सिल करेगा तो कि दिस्टिक स्कील कमेटिंग यह प्रवड़ करेगी तो इस दिस्टिक लेवल के उपर आपर मुलें बुसको डिसेंटर लेस्ट किया गया है सिंपल ओके परफेंटी बराम ना अगर मैं इसके फीचर के बारें बात करूं तो कि वह इस सपोर्ट से ट्रेनिंग अब दो एक लेक के लिए और शिंपर दोजर्वीश एक इस वीचन आउटली ऑफ दो नाइन फोर्टी एट पॉट्टी एट पॉन एंटी करोड़ के उसने आठ लाग के लिए इस तक अब ट्रेनिंग प्रवाड़ कर दी है इस पीम के तबारा इट वीच बूर्ट ट्रेनि का सब्यूक कर दो फियुकति के लिए ढर्रेश से सब्सक्राइब के निन City आप्री चेर्ट जाहेंगत जो जो स्कील प्रवाड की जाएगे उनका पर प्रवाड की जाएगी इंडेस्टी 4.0 वालब मस्टिन लर्निंग आटेविशन इंटलिजन्स वागेरे सेक्टर के अंदर वहां प्रवाड की जाएगे राइट इंट यूट सीट वहां प्रवाड है कि जो जो जोब कर रहा है सब कर सकता है तो कोई बी लेएट के उपर वो स्कील एटोर कर सकता है और एक जिज honored मतलब यहां पर वोकल फोर लोकल के उपर ज्यादा फोकस किया गया है मतलब जो चीज़ हम डॉमेस्टिकली प्रॉड्यूस कर रहे हैं उसी में लोकों को स्कील देने की बाद चल रही है वारा मना 3.0 के अदर है ओके हमारी नेक्स्ट न्यूसर फ्रेंड्स की जी ट्वेंटी एज्यूकेशन मिनिस्टर्स के भी मीटिंग हुए थी अभी आपको पता ही होगा जी ट्वेंटी एक ग्रूप का नाम है जिसमें 19 कंट्री मेंबर्स है और एक यूरोपेन यूनियन मेंबर है ट्वेंटी कंट प्रेंटी की एज्यूकेशन मिनिस्टर्स मीटिंग और यह कहां पर हुई थी बाली इंडोनेशा के अंदर अभी त्यूंकि जी ट्वेंटी की चुट जार बाइस की प्रेसिदेंसी नो वो इंडियोनेशा के पास है रहे इसके लिए जो मीटिंग हुई थी ना वो पाली इ एज्यूकेशन है कौन है धर्मेंद्र प्रदान ने जी ट्वेंटी की एज्यूकेशन मिनिस्टर्स की मीटिंग को एड्रेस किया था मिनिस्टर एज्यूकेशन कौन है धर्मेंद्र प्रदान तनमेंद्र प्रदार उन्होंने इस मीटिंग को एंट्रेस किया था बाली इंडोनेशा के अंतर इस मीटिंग की थेम क्या रखे गई recovery, reimagine and rebuild stronger recovery, reimagine and rebuild stronger यह स्मिटिंग की theme रखी गई G20 Presidency is scheduled to move from Indonesia to India in December 2022 मतलब 2023 की G20 की Presidency किस के पास है इंडिया के पास 2022 की किस के पास थी इंडिया के पास तो अभी इंडिया के पास G20 की Presidency आने वाली है तो जिसे पर तुझार बाइस है अगर मैं इस meeting के highlights की पर में बात करूँ तो यहाँ पर focus क्या गया है on the importance of the sharing the mutual experience and working together to create a new world in which education demands a normal point for the address in the common challenges यहाँ पर इस meeting के इंदर focus क्या रखा किया education minister की meeting हुई कि जो common challenges है इसको face करने के लिए education को एक nodal point बनाया जाए कि education के उपर स्यादा focus है जितने लोग educated होगे तो उतनी बातों को जादा समझते है तो सभी common challenges जो हम face कर रहे है उसका एक nodal point है education तो यहाँ पर education को किस तरीके से focus बनाया जाए अगर अलग-अलग countries के पास जितनी member countries है उसके पास जितने भी ideas है उसको share करने की यहाँ पर बात चल दए है अगर मैं G20 group के बारे में बात करूँ कि it is a group of the 19 countries and the European Union which is founded in the 1999 with the representation of the international monetary fund and the world bank IMF, world bank, उसके अलबा 19 countries और एक European Union उसके member countries है कब फोंगे एक जितने जितने 1999 के अंदर उसके members कौन है बहुत ही important है highly important point है कि G20 के members कौन है तो Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Republic of the Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, UK and US और एक European Union यह उसकी member countries है Nigeria ने apply किया था G20 के member बनने के दिए लेकिन उसको नहीं बनाये गया है तो Nigeria was meant to be the 20th member and was dropped at the last minute due to the political troubles at that time Nigeria ने apply किया था जोड़ाब इस एक case के अंदर लेकिन उसको फिर member नहीं बनाये गया है तो यह आपके लिए important है अगर मैं G20 के member states की बात करूँ तो G20 की members है वो represent कर रहे है more than 80% of the world GDP 75% of the international trade and 60% of the world population तो इतना strengthy group है G20 अगर मैं G20 के functioning की बात करूँ तो G20 has no fixed headquarters उसका कोई fixed headquarters नहीं है वैसे हर एक group का एक fixed headquarters होता है for example SEO का है Beijing के अंदर लेकिन G20 का ऐसा कोई भी fixed headquarters नहीं है उसके अलबा G20 के total 20 countries को 5 अलगल गरूप के अंदर डिवाइड किया गया और India कौन से group के अंदर है group number 2 के अंदर along with India के group के पौन है Russia, South Africa and Turkey है important है कि G20 के अंदर 5 groups है हर एक group के अंदर 4-4 countries और India के अंदर Russia, South Africa वतूरी की है right G20 के अंदर दो different concept है Shirpa और Troika meetings अभी देखो for example अगर मैं Bricks की बात करूँ example लो Bricks का for example एक Bricks का example लेता हूँ जिसमें 5 member country है Brazil, Russia, India, China और South Africa और 22-22 के presidency है ना चाइना के पास है right तो यहाँ पर क्या होगा कि चाइना के अंदर for example meeting होने वाली है इस बार बरा मना तो यहाँ पर चाइना के अंदर एक secretaryate होगा Bricks का जिस सरी के से इंडिया के अंदर secretary है ना सुसमा स्वराज बवान में है तो यहाँ पर अगर for example इंडिया के अंदर presidency होगी ना जब भी Bricks की तो ब्राजिल, रसिया, चाइना और साउथ अपरिका यह चारों countries के से चारों countries में से अलग-अलग representatives आगे यह secretaryate के अंदर meeting करते हैं फिर वो लोग आपसी सहमाती से कुछ decision लेते हैं फिर अपना यह decision फिर hero of the government को फिर इंडिया के hero of the government कौन है PM Modi फिर उनको recommend करते हैं फिर यह जाके approve करते हैं ऐसा होता है mechanism लेकिन G20 के अंदर यह सब काम कौन करता है G20 के अंदर यह सब काम करता है Sherpa यह सब काम करता है Sherpa यहाँ पिर उसको एक अलग सा नाम दिया गया है तो यह Sherpa वो policy को frame करते हैं और फिर उनको recommend करें के वो PM को और PM फिर जाके approve करते हैं simple तो अभी recently G20 के नए Sherpa कौन बनाए गए है पहले P.U.S. कोई थे अभी नए Sherpa बनाए गए है Amitab Khan Amitab Khan जो पहले NITIO के CEO थे पर अभी इनको भी G20 का Sherpa बनाए गए है इंडिया की तरफ से उसके अलबा G20 के अंदर एक concept होता है तुरूई का मीटिंग्स का वी तुरूई का मीटिंग्स के अंदर कौन participate करता है कि for example 2020 के अंदर G20 के presidency थी Italy के पास इंडिया के पास बना और 2023 के पास होगी meeting presidency होगी 2023 के अंदर इंडिया के पास बना तो यह 2020 2021 2222 और 2022 मनदब अभी जो रिसन चल रहा है वो उसके पहले जिसके पास presidency थी वो और इसके बाद जिसके पास presidency आने वाली है तो यह तीन country साथ में मिलके त्रोई का meetings के अंदर बैठते हैं G20 के अंदर आपके exam point of view से कि त्रोई का meetings किसका concept बेगी 20 का से दे पास किसका concept बेगी 20 का उसके अंदर कितने groups होते हैं का पांच group होते हैं एक group में चार है इंडिया के group में कौन-कौन है वो आपके exam point of view से important difference बारा बना हमने next news है civil servants and digital literacy उसके उपर अभी recent news में क्यों है कि recently Microsoft ना भी partnership की है with the ministry of skills development in entrepreneurship and the capacity building commission to empower India civil servants with the future ready skills अभी आपको पढ़के ये sentence समभज में नहीं आया होगा लेकिन जैसे जैसे आप news को आगे समझे के आपको ये समझ में आ जाएगा ये news की headline है तो partnership under the project capacity building by the ministry of the skill development and entrepreneurship in Microsoft digital productivity skills ये project का नाम है capacity building by the MSDE in Microsoft digital productivity skills which aims to enhance the functional computer literacy of nearly 2.5 million civil servants of the government of India ये यहाँ पर actually objective ये है कि जो 2.5 million civil servants है government of India के उनके अंदर computer literacy create करने के लिए एक project launch किया गया है और इस project का नाम है capacity building by the ministry of the skill and entrepreneurship in Microsoft digital productivity skills right Microsoft की जो digital productivity skills है उसका इस्तबाल करके computer literacy यहाँ पर प्रोडूश की जारी है civil servants के अंदर सरकार के right this project is in line with the mission कर्मयोगी और mission कर्मयोगी जो launch किया गया था government के द्वरा उसी का भी main objective यही था जो civil servants है उनके अंदर final computer literacy create की जाए तो ये mission कर्मयोगी के in line ही ये project को launch किया गया है right अभी वाए कि digital literacy is important for the civil servants civil servants की digital literacy क्यों important है तो प्रोवाइड था efficient and effective citizen centric services अगर उनके पास digital literacy होगी तो वो अपने citizen को efficient and effective services प्रोवाइड कर भाएगी right कि digital literacy will be empower the India's civil servants to provide the efficient and effective citizen centric services to the vulnerable women in underprivileged sections of the society right it will be enable them to deliver the last mile social welfare services right इसके लिया उनकी निदर digital literacy होनी बहुत जरूरी है bridging the competency gap कि one of the major competency gaps identify in the various job roles among the civil servants is the lack of the digital productivity application skill कि जो civil servants है उनमें एक सबसे बड़ा gap एक competency gap कौन सा दीख रहा है कि कुछ civil servants ऐसे है कि जो जिनके दर इसे बहुत हाई लेवल की है और कुछ civil servants ऐसे है कि जिनको computer चलाना भी नहीं है था तो यह जो gap की वज़े से है ना वो effective service नहीं प्रोवाड कर रहे है बड़ा मनना citizens को इसके लिए यह प्रोवाड करना बहुत चरूरी है बड़ा मनना कि what competencies will the civil servants of the future need कि जो civil servants अभी जो future में बने कि उनके अंदर कौन-कौन सी competencies चाहिए तो unifying framework across various sectors कि एक same framework चाहिए अलगरा sector के अंदर कि there is currently no unifying framework across public sector, private sector and the civil society कि किस सरीके से computer literacy प्रोवाड की जाए उनको कौन-कौन से कौन-कौन सा content उनको प्रोवड के जाए कौन से चीज़ों के अंदर उनके अंदर awareness create करनी है तो एक unified framework की नहीं है कि उनको किस सरी किस सरे train किया जाए कि while the technical competencies that the civil servants need are similar to those required in the private sector legal governance competencies are something else entirely there is a need for the shared language and understanding of what artificial intelligence for the public good is right simple basic के private sector public sector और आप कोई भी सेक्टर नहीं के अंदर काम करते हो आपको डिटल डिट्रीशन सेम टाइप की चाहिए लेकिन दुनों के फ्रेंबर डिफरेंट डिफरेंट है तो आपको सब्सक्राइब यूनिफर्म करना पड़ेगा दूसरा स्कीलिंग अपने डिटल सॉल्यूशन्स के पॉब्लिक सर्विशिस इस्ट डिफिकल्टीज इन स्कीलिंग अपने डिटल सॉल्यूशन्स द्यूशन्स दूट इंफराचर गेप्स और कि उनको अम डिटल सिक प्रोवेड करेंगे जब उनके पास पॉपिटर होगा तब नहीं तो इंफराचर गेप है पब्लिक सेटर के पास कम पॉपिटर से प्राइब के पास स्यादा कम्पूपिटर से तो उन लोगों को जाधा स्कीलिंग प्रोवड की जाती है और पब इस संसा के पास अगर मैं बात करूँ कि एक ऐसी संसा के जिसके पास कोई भी कॉंपिटर वगरा नहीं है और एक ऐसी संसा जिसके पास सब कुछ वैसे रेती है तो एसा जरूए है कि अब यह संसा के अंदर आप कंपूटर ला के उनको फिर ट्रेनिंग करें ऐसा नहीं है अब उस संसा के पास की जिसके पास सब कुछ फेसलेट ही है महाँ उसके साथ पार्टनर्सिप करके आप अपने इंप्लेई को महाँ पे टेनिंग कर आ सकते हो रा हमारी next news है कि इंडिया become the world's fifth largest economy इंडिया अभी बल्ल की पांच भी largest economy बनी उसके पाने में डिसकर्शन करते है कि recently इंडिया become the world's fifth largest economy by overtaking the UK UK को उसने overtake किया जिसने हमारे पर 200 साल राज किया उसको हमने overtake करके हम दुनिया की fifth largest economy बने है now the US, China, Japan and Germany ये चारी कंट्री हमारे से आगे है in the terms of economy now US, China, Japan and Germany are the only nations with the economies larger than India's economy right the real GDP growth of 6.5% in the world full of the uncertainty is a new normal and India is set to be the third largest economy by 2029 देखो friends हम वर्ले के fifth largest economy बन गए है UK को हमने पीछे छोड़ा है और अभी हमारे से आगे के कौन है US, China, Japan and Germany और जर्मनी और ऐसा माना जा रहा है कि हम third largest economy बन जाए कि 2029 तक मतलब US, China के बाद इंडिया का नमबर आएगा हम जापन और जर्मनी को पीछे छोड़ दे के right the Indian economy is forecast to be the fifth larger than UK by 2027 ऐसा माना जाता था कि इंडिया की economy है न वो UK को कब सरपास करेगी 2027 के अंदर लेकिन हमने time से पेले उनको सरपास कर दिया है right क्यों बना था key highlights of this achievement इस achievement के highlights क्या है तो moving past one of the biggest economy in the world especially one day ruled over the Indian subcontinent for the two century is a major milestone बना और अगर मैं size of the economy की बात करूँ तो size of Indian economy in the nominal cash term in the quarter through March 2022 was $854.7 billion while the UK was $16 billion बना कि इंडिया की जो economy है उसकी size अगर मैं March 2022 तक की बात करूँ तो $854.7 billion और UK की size कितनी थी $16 billion बना इंडिया नॉमिनल cash form के अंदर बना मना कि कितना cash market के अंदर गूम रहा है उसके अगर हम बात करें तो रहें तो हमने UK को सरपास कर दिया है specially एक ऐसी country जिसने में हमारे पर 200 साल राज किया है okay ठेकिन अगर हम comparison करें with the UK तो हमारी जो population size है कि as of 2022 इंडिया है जो population of the 1.41 billion बाद the UK's population is 68.5 million अमारी population UK से कितनी ज्यादा है हमारी $1.41 million है और UK के population कितनी 68.5 million तो अगर मैं GDP per capita की बात करूँ तो GDP per capita provides a more realistic comparison of the income level because it divides the country's GDP by the population of the country कि for example अगर मैं बात करूँ कि हमारी economy तो no doubt market में हमारा ज्यादा cash कुम रहा है compared to the UK लेकिन हमारी population UK से कितनी ज्यादा है अगर हम उस cash को अगर हम उस GDP को अपनी population से divide करें तो GDP per capita हमको मिलता है तो यह GDP per capita के मामले में हम बहुत ही पीछे है इवन हम बंगलादे से भी पीछे है और अगर मैं बात करूँ पर capita income in India remains very low इंडिया is ranked 122 out of 190 countries in the term of the per capita income in 2021 तो हम इसके अंदर बहुत पीछे है UK से ओके GDP per capita के अंदर हमने GDP के अंदर बले उसको पीछे छोड़ दिया है रहें लेकिन हम अगर GDP per capita की बात करें तो हम बांगलेदे से भी पीछे है friends बना बना तर लोग per capita income offer a point to the high level of the poverty right कि at the start of the 19th century the UK still in the extreme poverty was considerably higher than the India's right however the relative positions have reversed even though India has made giant strides in the curbing the poverty right कि जब 19th century के अंदर UK के अंदर जादा extreme poverty थी compared to the India लेकिंग अभी reverse हो गया है right अगर मैं health के उपर बात करो हमने poverty के उपर बात कर लिए कि बहीं poverty के अंदर India कितना आगे है बरा मना किता पीछे है UK कितना आगे है बरा मना देखो सबसे पहले हमने बात की GDP GDP के अंदर इंडिया ने UK को क्रॉस कर लिया है लेकिन अगर मैं बात करो GDP पर के पीटा तो इंडिया बहुत ही पीछे UK से राइट अगर मैं अभी health sector के अंदर बात करो the universal health coverage index is measured on the scale from zero which is worse to the hundred which is based based on the average coverage of the essential services including the reproductive, maternal, newborn and child health, infectious disease, non communicable disease and service capacity and access right ते अग्दा हम इस सब कीजों के उपर assessment करे और universal health coverage index से कर में बात करो राइट तो वाल फास्टर economic growth and the government's policy focus on the healthcare scheme since 2005 have made a distinct improvement for the India and there is still a long way to go हमने no doubt 2005 के बाद health sector के अंदर बहुत ही अच्छा performance किया है लेकिन अगर अगर आपको UK को सरपास करना है इस के मामले में भी हमारे बहुत आगे है अगर मैं comparison करूं तो आप यहां में देख सकते हो इतना gap है राइट अगर मैं human development index की बात करूं तो एंड अप गोल अप धायर GDP ओके एंड फास्टर अगर में अच्छा पर्मांस करें न तब भी हम दस साल के अंदर हम कहां तक पहुंचे के जिए जाए न पहुंचे जब UK 1980 के अंदर था तब तक तहां तक महां तक पहुंचेगे आप इंडिया 10 साल के अंदर महां तक पहुंच सकता है जब UK 1980 के अंदर था तो यह सिनारियो है अगर हम realistic situation की बात करें तो रैइट इस्यूज के अगर बात करूं कि अब इंडियन एकोनोमी के अंदर क्या मेजर इस्यूज चल रहे है तो एक तो slowing exports and rising import हमारा जो export है नहीं बहुत slow है चुली और इंपोर्ट बहुत हम ज्यादा पास्टी करवा रहा है रहे फिर unpredictable weather raising inflation यह इंडिया के कुछ issues से जिसके और से इंडियन एकोनोमी को रॉप वह असर करता है simple बढ़ा बना हमारे next news और फ्रेंड पी एंप स्री स्कूल्स के ओपर पी एंप स्री स्कूल्स एक स्कीम का नाम है अभी यह स्कीम क्या है उसके बारे बात करते हैं कि यह उन्तों ओकेशन अपर टीचर्स दें स्कीम के अंडर में चौदार पांसो स्कूल को अपरेड किया जाएगा कौण्स स्कीम के अंडर में नेशन एज्जी के पॉलिशी 2020 के अंदर में और यह स्कीम का लॉज़ करेंगे टीचर्स दें 5 सप्टेंबर को सेलिब्रेट किया जाता है उसके उसी दिन इसको लॉज़ जया गया है अभी अगर मैं टीचर्स दे की बात करो तो टीचर्स दे हम क्यों सेलिब्रेट करते हैं इंडिया के अंदर कि अगरी अंदर कि यTI इंडियर करें के ब𝘦ोए्टेंग चेबर बाता स्प्टेंबर के घ्यूर क अट भी इंडरशना, इंडिऊ धि gereal दो, कर रस देटे डिंडिक्तर, अंद रिंड्सटब्रेट. कि युडेश साविवारी यहां पे जब डॉक्टर सरोपली राधा कृष्टन जब वो प्रेसिडेंट बने 1962 के अंदर तब सुडेंस क्या डिबांड कर रहे थे कि वो उनकी बर्थडे को सलिब्रेट करें फेस्टेबल मेंडर लेकिन उन्होंने बोला कि आप मेरे बर्थडे को सलिब्रेट मत करो लेकि अगर मैं डॉक्टर सरोपली राधा करेंसर के अगर मैं बात करू तो ही वोसा बॉन इंटो केलूगू फेमिली इंद किरूतानी टाउन अब तामिल्डाडू 1888 के अंदर उनका बॉन होगा था अगर मैं उनके एकेडेमिक्स के बात करू तो ही स्टुडिट फिलोसोफी इंदिया के सबसे पहले प्रसेडन कोन थे अपका हमवाग करेका इंद्या के सबसे पहले प्रसेडन कोन थे मना और उनके वाइस प्रसेडन रहे थे 1952 से लेके एक बाद मांद में परसेडन थे तक वह बाद मांद रहे हैं तो यह उनके कुछ इंप्लमें जो बड़ी आगरम बात करें तो हूंके यह इंप्लमेंट रहे हैं अगर उनके काम के बारे बात करें तो इनको 1984 के अंदर उनको पॉस्टिमेस्टी आफ्कर देट उनको भारत रतना अवर्ड दिया गया और कि अचलि टेटे के ऊपर निशानल टीचर अवर्ड भी दिया जाते हैं रमना तो ॉकक कोई उसप्टेंबर इंदर तो कोईटर отвеч पूर्सोर वार टेचर सूरोनीश पूर्टेश एक निर्सा राइड वार्स टीर्डियस अंधर पॉछ्ट। करहा भाटम्ने अपडाइड कर्यूर्ग टेचर सब्सक्राइब कर दिसना अंधर वीजुथीर्ट टेचर टेमंड़ी किस परने अंधर ताधड़ इंडिया तो जो में बहुत अच्छा काम किया हुआ को इस तीन के उपर आवर्ड दे लाता है और 50 थाफ़ां की कैस प्रैस बहुत इंपोटन्ट है अभी हम पीम स्री युजना क्या करें बात करूं तो पीम स्री युजना क्या है कि आध़ी सेंट्रली स्पॉंशर्ड जिम बने पर परने दिम साहिते एक संट्रली स्पॉंशर मैंने आपके पकी। सन्ट्रली स्पॉंशर we sponsored or centered sector scheme to pride 85 होती हैliche राप अना क्या होता है कि इता कि विछ पैसा प्रॉड करती है और शेंटर सेंटर सेक्रिपिक पॉरा पैसा प्रैसा क्ष्वेड करती है यह वो सेंटरी स्टेम्प करती है गते हैं familiar Toyot boring इंदर पुरा पैसा प्रॉड करती है 14,500 schools across the country यह इतनी तो government school है 14,500 schools को upgrade करना है उसको development करना है इस team के अंडर में इत aims at centering the selected existing schools from the among the schools managed by the central government, state और new territory government और local bodies उसका main objective क्या है कि 14,500 schools हम select करेंगे उसको upgrade करेंगे फिर उसको एक model बनाएंगे और यह model बाकि स्कूल को as a mentor की तरीके से काम करेंगे सर्म्यार है friends इस जो 16,500 schools है वहाँ पे जो nation education policy 2020 का इतने भी rules and regulations वहाँ पे implement किया जाएगे और वो एक act करेंगे as a exemplar schools and also offer the mentorship to the other schools in their vicinity बारावा वो other schools के लिए एक mentorship के तरके उपर काम करेंगे तो इम उसकोल्स भी not only be qualitative teaching, learning and cognitive development but also creating the holistic and well-rounded individuals which is equipped with the 21st century skills मनब ये school का app develop करना उसका एक मात्र उध्य से ऐसा नहीं कि students को quality education मिले दूसरा उध्य से भी है कि students जो बाहर निकले इस school में से उनको 21st century के जो skills है machine learning, artificial intelligence, program coding उनके अंदर मिन नॉलेज मिले है बना तो nation education policy 21st century के सारे rules यहाँ पर implement किये जाएगे हमारे next news है India and startup दोनों के बीच में क्या relation है उसके बादे बाद करते है कि recently government of India stated that कि India ranks third globally in the startup ecosystem and also in the terms of the number of the unicorns number of the unicorns अभी unicorn क्या है और इंडिया कैसे third rank पे hold कर रहा है globally उसके बाद करते है सबसे में बात करते हैं कि what is the state of the startups in India तो इंडिया has become the third largest startup ecosystem in the world after the US and China सबसे ज़्यादा startup ecosystem US के इंदर है second number पे चाइना और third number पे इंडिया इंडिया is home to as many as 75,000 startups 49% of startups are from the tier two and tier three cities बड़ा बना है तो मनलब ऐसा नहीं कि tier one cities के अंदर ही सभी startups है 49% of the startups is 75,000 startups में से tier two and tier three cities में से है there are currently 105 Unicorns 75,000 startup में से 105 Unicorns है out of which 44 were born in 2021 and 19 in 2022 total 105 Unicorns है बड़ा बड़ा और उसमें से 44 were born in 2021 and on 19 in 2022 रहें और यह जो startups है ऐसा नहीं कि वो manufacturing sector के अंदर ही अपना चलवा दिखा रहे है इस startups are also emerging in the field like the IT, agriculture, aviation, education, energy, health and space sector यह सभी sector के अंदर में startups अच्छा perform कर रहे है अगर मैं Global Innovation Index की बात करूँ तो India has been ranked in its global ranking of the Global Innovation Index from 81 in the year 2015 to 46 in 2021 among the 130 economies of the world कि Global Innovation Index के अंदर इंडिया ने कितना अच्छा performance के 2015 के अंदर इंडिया का रहेंग था 81st out of 130 countries और अभी है 46 in 2021 के अंदर रहें बात करूँ out of 130 economies इंडिया has ranked second among the 34 lower middle income countries and first among the 10 Central and Southern Asian economists in the terms of the Global Innovation Index अगर मैं Central और South Asia के अगर बात करूँ तो इसमें इंडिया का first number है Global Innovation Index के अंदर अगर मैं lower middle income countries के बात करूँ तो इंडिया का second number है right Global Innovation Index के अंदर अगर मैं patents publications उसके बार में बात करूँ तो publications के अंदर इंडिया का रहेंग के third जो पहले 2013 के अंदर six number पे था बारा मना अभी वो third number पे आया है based on the national science foundation database अगर मैं patents के बात करूँ तो इंडिया का रहेंग global level पे ninth है in the terms of the resident patent filing और quality of the research publication के बात करो तो ग्रूबली इंडिया का रहेंग 9th नंबर पे 13 था 2013 के अंदर बारा मना तो सभी जगह पे यहां पे इंडिया ने डिखाया है ओके तो इंडिया ने इस start-ups ecosystem के अंदर इतना अच्छा performance किया है उसका main reason किया है what are the growth drivers and challenges for the start-ups सबसे पहला government support India has increased the gross expenditure on the R&D more than three times in the last few years India has over five lakh R&D personal the number that has shown 40 to 50% increase in the last eight years in the last eight years women's participation in the extra-moral R&D has also doubled मनलब women को भी इतना यहां पे मौका दिया जा रहा है और वह इंडिया तो जो R&D कूपर जो खड़चा है वो किन गुना बढ़ गया है कुछ सालों के अंदर तो यह government support के वज़े से यह possible हुआ है दूसरा adoption of the digital services the pandemic accelerated the adoption of the digital services by the consumers helping the start-ups and new-age ventures build the tech-focused businesses for the customer कि जितना हम adopt करें के digital services को इतना जो start-ups और जो new-age ventures है वो अपनी tech-focused businesses के नदोर उपर ज्यादा focus करते है तो वो लोग ज्यादा tech-focused businesses को open करेंगे और यही start-up फिर आगे जाकी exploiting of most of the services ranging from the food delivery and as you take to the e-grocery अभी देखो कि यह जो start-ups यह जो food delivery के अंदर like zometo, swiggy, as you take like on academy right fit e-grocery के अंदर भी बहुत सारे आ गए है बराबान है तो इन लोगों को बढ़ावा क्यों मिल रहा है तो कि अभी work from home culture है online services है अभी कोई बाहर जाके कुछ purchase करना ने चाहता है क्योंकि सबी लोगों को घर पे मैठे ही सब कुछ मिल जाता है इन लोगों को बढ़ावा मिल रहा है तो इन लोगों का business अच्छा चल रहा है तो इतना companies को अच्छा profit होगा तो कि normally अगर हम offline payment करते तो इतना जदा मुनाफा नहीं होता तो यह सब कुछ growth drivers है कि चीज़ोंने startups को यहां पे इंडिया के दर बहुत ही dialogue किया है अगर हम कुछ challenges की बात करें तो increasing investment do not ensure the success of the startup बढ़ा बना तब billions of dollars being invested in the startups represent the large bets on the distant outcomes and do not value the generation by the way of the revenues कि ऐसा नहीं होता कि start-ups है तो वह चली जाएगा तो हम यहां पे बहुत सारे investment करते हैं लेकिन कभी कवा startup नहीं चल पाती है तो यहां पे discouragement भी होता है कि लोगों को नहीं लगता कि start-up के अंदर आप ज्यादे investment करें तो वही हमारा पैसा आगे जाके भी दूब सकता है बरामने तो यहां पे Indian public startup के अंदर इतना investment नहीं करती है India is still a marginal player in the space sector Space sector के अंदर आमने बहुत अच्छा काम नहीं किया है Currently the global space economy is worth 440 million which India having less than 2% in the sector आमको space sector के अंदर आभी बहुत अच्छा काम करना है The reason for the lack of the independent private participants in the space includes the absence of the framework to provide the transparency and clarity in the laws यहां पर इंडिया के अंदर इतने clear laws नहीं है कि लोग यहां पर participate करें space sector के अंदर privately और इंडियन इंवेस्टर्स है वो unwilling to take the risk यहां पर startup के अंदर मैंने आपको जैसे बताया कि वो रिस्क लेना पसंद लिए करते इंडियन इंवेस्टर्स तो यहां पर इसके लिए हम फिर बहार से पैसा मंगवाते startups को boost करने के लिए राइट इंडियन गवर्में के दोरा बहुत सारे startups को डेलोप करने के लिए कुछ initiatives भी लिए गए है उसके सब्सक्राइब करें मैं बात करूं तो निस्टर इनिसेटिव फूर्ट इवलोपिंग एंड हानेसिंग दे इनवेशन नीदी startup इंडिया एक्शन प्लान रेंकिंग अम्टा स्टेट्स और सब्सक्राइब एकोसिस्टम यहां पर कौन सा स्टेट की स्टाइब एकोसिस्टम मों ज्यादा सब्सक्राइब कर रहे तो यहां पर रेंक भी प्रूबड के लिए स्टेट्स को ताकि competitive environment create हो फिस startup इंडिया स्ट different scheme नेस्ता startup awards SEO startup forum यह सब कुछ scheme है जो government के त्वारा लॉंच किये गए है बराबनने और इसकी इसी की बज़े से startup ecosystem के अंदर हमने इतना अच्छा performance किया है ओके तो यहां पर फ्रेंज हमने पूरी news के अंदर हमने बात की कि बही startup startup सबसे पहले तो हमको startup क्या होता है उसके बारे बता होना चाहिए कि startup क्या होता है तो startup एक ऐसी company होती है कि जो 10 साल से पूरानी नहीं होनी चाहिए not more than 10 years old रहें ओके उसके अलावा उसका जो concept वो इनोवेटिव होना चाहिए उसका को जो concept है वो इनोवेटिव होना चाहिए और उसके अलावा यह दस साल कोई एक छोटी-मोटी संसा है जो MSME मैं बोल सकता हूं कि छोटी-मोटी संसा मैंने इस्टाब्लिस की है तो शुरुवात में वो MSME की तरह में रहेसर करवाऊंगा फिर दो-तिन साल के ऑपरेशन के बाद मुझे एक अच्छा इनोवेटिव आइडिया आया तो मैं स्टाटप के लिए अपलाई कर सकता हूं लेकिन यह दो-तिन साल के अंगर मेरा टरन ओवर कभी सो करोर से ज्याधा नहीं होना चाहिए अगर वह सोब क्रोब से जयदा हो का स्टाटप के लिए आपलाई नहीं कर सकता और गयर यह आईडिया 11-12 साल के उपर आया तब भी मैं startup के लिए apply नहीं कर सकता तो startup एक assistance था जो 10 साल से पूरा नहीं होनी चाहिए concept innovative होना चाहिए और इस 10 साल के अंदर आपका कभी भी turnover 100 परोब से ज़्यादा नहीं होना चाहिए तो ये आप startup के लिए apply कर सकते हो फिर उसके अंदर ये आता है unicorn अभी unicorn क्या होता है कि जो भी startup जो भी startup जिसका turnover turnover एक million dollar से ज़्यादा हो जाता है turnover एक million dollar से ज़्यादा हो जाता है वो unicorn बन जाता है तो अभी आपने पढ़ा कि 75,000 startups हैं इंडिया के अंदर उसमें से unicorn कितनी है 105 मलब ये 105 एकसे startup से हैं कि जिसका turnover है ना एक million dollar से ज़्यादा हो गया तो ये unicorn क्या जाती है तो I think आपको ये समझ में आया होगा तो I think आपको आज के सभी news के अंदर अच्छे समझ में आया होगा Thank you friends Bye